तो आल्राइट गाइस जैसे तो देखो हम अच्छा दिखने के लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन कई बार हम ऐसी मिश्टेक कर जाते हैं जो हमारे स्टाइल के साथ साथ पूरो ओवरार लोग को खराब कर देती है और इनमें से सबसे बड़ी कलती क्या कि हमें इनके बारे मे दो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं कुछ स्टाइल में स्टिक्स एंड उनकी स्लूशन के बारे में बात करने बाले हैं तो मेक शुर्ण वाच्छ वीडियो तिल रहे हैं इस आई अविश कर शिन पर यार्ड वाचिंग फैशन वने टिप्स तो करने फैश्रवाद करिये सबसे पहले अगर हम बात करें ड्रसिं सेंस के तो देखो बड़े-बड़े प्रिंट्स वाले टी-शिर्स नहीं लेनी चाहिए वाइट शूस को नहीं पहनना चाहिए अगर बजट कम हो तो फेक ब्रेंट के शिर्स और टी-शिर्स को नहीं लेनी चाहिए क्योंकि वह आपको च्छपरी दिखाते हैं इस्ट आप हमेशा स्वाइट गलर के प्लें टी-शिर्स और शिर्स को खरी दें जो कि आपको सिंपल स्टैलिश और रशी दिखाएंगे अगर आप फॉर्मल और फिट को पहन रहें तो उसमें एक बात का ज्यान रखना कि उसमें आपका बेल्ट का कलर और आपकी शूस का कलर हमेंसा मैच होना चाहिए और एक बात कधा ने भी रखना कि आपके जो बेल्ट का बकल है वो जाला बड़ा नहीं होना चाहिए नमबर सेकेंड फॉलो स्किन के रूटीन आपका यह लगता है कि स्किन की के नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा और वह इस चीज़कों ज्यादा इंपोर्टन्स भी नहीं देते हैं लेकिन जब उनकी स्किन में फिर वह छोड़ी चोड़ी सब्सक्राइब जिससे कि आपको पॉइंटर पॉट्ट बॉटी पॉट्सर एंड आई कॉंटैक्ट अब यह तो मैंने कितनी बार बताया अपनी वीडियो में कि आपका बॉडी का पॉच्चर अच्छा रहना कितना जरूरी है अगर आपका बॉड़ी पॉच्चर आपको ल कॉन्टेक्ट बिनाना आना चाहिए भाई क्योंकि सब्सक्राइब किसी मीटें में गए हो और आप अगर आई कॉंटेक्ट नहीं मिला गए सामने अले बंदे से तो वह समझेगा कि हाँ यह बंदा तो अपने में लगा हुआ यह मुझ पर नहीं दे रहा है मेरे बातों को सुन अब यह मैं आपको एक ग्जामपर से सम्झाता हूं अब ही मैं फोन की कैमले में नहीं देखना को और आप से बाते करूंगा आप तु देखना का सब्सक्राइब आप देखना पादित अब मैं फोर्दी प्लड़े में देखना पताना कैसा लगता है है आई गाई में वेकल सीधर डिफ्रेंस चौथा पॉइंट है परस्टनल हाइजन आप किसी को ना परस्टनल एड़े में बहुत ज्यादा दिक्कते होते हैं इसके लिए मैं एक चीज़ सब्सक्राइब करना चाहूंगा कि भाई आप एक अच्छा डिस्टिंग पाउडर को यूज करें अगर आपक सब्सक्राइब करते हैं अगर आप तो आपको अभी तो नहीं लेकिन आपको दिक्कत करनी पड़ेंगी और इसके साथ आप गुड क्वालिटी इनर्वेर में इन्वेस्ट किजिए जो कि आपके इंटिमेंट को प्रटेक्टेटर रखेगा पांचवा पॉइंट अब मुझ आगी जाएंगी सबसे पहले आप शावर लेके आएं इसके बाद आपको टॉबल से अच्छी तरीकी से अपने बॉड़ी को ड्राय करने हैं जिससे कि वह आपके पर्फ्यूम को लॉंग लास्टिंग बनाएगा और आपको कपड़ों क्यूब पर पर्फ्यूम को सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब क्योंकि देखो मुझे ना तुम लोग को समझाने करना बहुत मज़ा आता है बहुत मज़े तो अगर हम वैलेंटेंस के हिसाब से बात करें कि अगर आप अपनी बंदी के साथ डेट पर तो आपको पर कौन से अच्छी लगेगी देखो अगर आप छपड़ी देखना नहीं चाहते ना आपको इंप्रेस करना ना तो आप हाई फेट को बिल्कुली अवाइड करें आपको स्लो फेट रखना है अगर आप परस्टनली मिर से पूछे तो मैं साइट से दो और एक का स्लोप रख बाता हूं एंड बीच की बार परवाल होगी तो वह अलगी दिख जगा कि हाँ भाई अभी अभी इसने फ्रेश हेर कट लिया है लेकिन अगर आप इसे सीधे ही जाने देंगे वह आपकी हैर श्टल ज्यादा शार्प लासी लगेगी एंड बालों को सेट करने के लिए आप हैर जल को आवोइड कर सकते है यह बहुत कर सकते हैं जो भी आपने यह यूज की है तो उसे सोने से पहले जरूर से वाश कर लें नहीं तो आपके हैर के साथ कुछ ना कुछ दिक्कते चालो हो जाएंगी नमबर सेवेंध वालेट अब मुझे पदा ही काफी छोटे मिस्टिक है लेकिन बहुत ही रद्दी अब मुझे अच्छा से पता और आप लोग को भी पता हुए कि अच्छा दिखने के लिए आपकी बॉड़ी का शीप में जाने कितना ज़्यादा ज़रूरी है तो इसके लिए आप डेली 30 मिनिट करी सकते हैं बेसिक सा आप पुशुप समार सकते हैं स्कूर्स मार सकते हैं अगर आपको इस क्यों पर वीडियो चाहिए कि बेसिक वर्टकाउट में कौन कौन से होती है सो लेट में नों दा कमेंट सेक्षिन लाश्ट पॉइंट है और सबसे इंपोर्टन पॉइंट है वह क्या इन सब चीजों को करने का कॉन्फिदेंस अगर आपके पास एक बाइस ज़्छाइब का सब्सक्राइब कर दीजिए और आपको मजा आया हो तो लाइक तो बनते हैं आप जालूँ ह little को यह कारते हैं ट्यक्सिर्स बारे मैंने इसका लिंक अपने दिस्क्रिप्शन ने रखाये तो फॉलो नाओ स्टे सेफ श्टे स्टैलिए